हेलो फ्रेंड्स आज हम बरफ के गुले की रेसिपी देखेंगे बरफ का गुला समर में सारे मीज कर रहे होंगे तो आज हम होममेड सीरप से बरफ का गुला घर पे कैसे बनाना है वो देखेंगे तो आज मैं यहाँ पे आपको तीन सीरप बताने वाली हूँ जो घर में जो अ पानी लेना है और उसमें आपको अधा कटोरी आपको शुगर डालनी है और इसे चिपचिपा होने तक आपको उबालना है जब तक ये चिपचिपा ना हो जाए तब तक आपको इसे उबालना है देखी इसमें अच्छे से उबालाया है और इसे तब तक आपको उबालना है जब तक कि ये स्टीकी ना हो जाए इसमें हम स्वात के लिए थोड़ा सा काला नमक एड़ करेंगे हमें इसे ओरेंज कलर में बनाना है इसलिए इसमें हम जो ओरेंज फुड़ कलर आता है वो उसमें हम थोड़ा सा एड़ करेंगे ये हमारे पास थोड़ा सा ओरेंज कलर है वो हम इस सीरप में एड़ करेंगे इस सीरप में हम निम्बू भी एड़ करने वाले हैं निम्बू का रस पर वो हम थंड़ा होने के बाद डालेंगे देखिए सीरप बन चुका है अब हम उसे एक बरतन में ट्रांसपर कर लेते हैं थंड़ा होने के बाद हम उसमें निम्बू का रस डालेंगे निम्बू का रस आपको से दो चम्मच डालना है अब हम दूसरा सीरब बना लेते हैं यहाँ पे जो हम कोकम से बनाएंगे मैंने दो गंटे पहले कुछ दस बारा कोकम पानी में बिगो के रखे थे उसे हम इस पानी में डालेंगे और इसको बहुत अच्छे से उबाल लेंगे ताकि कोकम का पूरा जो स्वाद है वो पानी में उतर चले कोकम को अच्छे से उबाल आने के बाद हम उसमें शक्कर एड़ करेंगे और इसे भी हमें तब तक उबालते रहना है जब तक कि यह सीरप स्टिकी न हो जाए और थोड़ा सा काला नमप भी हम इसमें डालेंगे और उसको अच्छे से उबालने देंगे यहाँ पर हमने जो औरेंज सीरप रखा था उसमें हम दो चमच निम्बू का रस डालेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे निम्बू का रस कभी भी घरम सीरप में मड़ डाली है कड़वा लगीगा यहाँ पर हमारा कोकम का जो शर्बत सीरप है अच्छे से उबल रहा है हमने जो ओरेंज सीरप बनाया है उसे हम एक ग्लास में ट्रांसपर कर लेते हैं और उसी वरतन में हमने जो अभी कोकम का जो सीरप बनाया है उसे च्छान लेते हैं और इसे भी हमें अच्छे से ठंडा हो जाने देना है फिर ठंडा होने के बाद हम इसे भी ग्लास में निकाल लेंगे तीसरा जो सीरप हमें यहापे बनाना है वो कच्चे आम का बनाना है कच्ची केरी जो आती है उसका बनाएंगे कच्ची केरी को मैंने छीन लिया है और उसमें मैंने कड़ई में मैंने उसको आधा कप पानी में उबानने के लिए रखा है पोकम का सिरफ हम ग्लास में निकाल लेते हैं देखिए याँ पे आधा कटोरी पानी में मैंने कच्चा आम डाला है जीरा पाउडर और काला नमग डाल के इसको अच्छे से उबाल आने देना है कच्चे आम का है तो इसमें ग्रीन कलर जाएगा ग्रीन कलर गोले में बहुत कुपसूरत लगेगा और इसको भी हमें बहुत अच्छे से उबालने देना है जैसे कि कैरी का पूरा स्वाद पानी में उतरेगा फिर हम इसमें भी शक्कर एड़ करेंगे और इस सीरफ को भी हमें स्टीकी होने तक पकाना है देखिए हमारा जो सीरफ है वो स्टीकी बन चुका है अब हम गैस बन कर देंगे और उसे ठंडा होने देंगे इस सीरफ में हम कुछ पूदीना भी डालने वाले है इसलिए मैंने मिक्सी में कुछ पूदीना के पत्ते लिए है और यह जो केरी का सीरफ है वो हम पूदीना के पत्ते के साथ अच्छे से उसकी पेस्ट बना लेंगे या मिक्सी में उसका अच्छे से प्रश करके उसका सीरफ बना लेंगे यह देखिए हमारा कच्चे आम का भी यहां पे सीरफ रेडी हो चुका है यह तीनो सीरप बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है आपके पास अगर कलर्स अवेलेबल नहीं हो तो आप बीट का जूस भी इसमें डालके रेड कलर का बना सकते हो इन तीनो जो सीरप हमने बना है उनको आपको एक गंटे तक फ्रीज में रखना है ताकि वो बहुत अच्छे से सेट हो जाए मतलब गाड़े हो जाते है अगर आप फ्रीज में रखोगे तो यहाँ पर मेरे पास तीन ग्लास है उसमें हम बरफ का बूला बनाएंगी यह जो बरफ मैंने फ्रीज में जमा के रखी थी उसे हम एकपी में पीस लेते हैं अच्छे से उसको मैंने यहाँ पर कर कर लिया है अब जो ग्लास में ने लिये थी उसमें मेरे पास जो प्लास्टिक की स्टीक से उसको बीचो बीच रखके चारो साइड से हमें बरफ का जो क्रश है वो डालना है और दबाते हुए उसका गोला बनाना है देखिए अच्छे से चारो साइड से दबाके यह हमारा गोला यहाँ पर बरफ का रेडी है अब हम इसके उपर सीरप डालेंगे तो मैं यह आपे उसके उपर औरेंज सीरप डाल रही हूँ वाइट के उपर औरेंज कलत बहुत तीक अबसूरत लगता है टेस्ट में भी यह सीरप बहुत अच्छा लगता है आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करिएगा यह जो सीरप हमने बनाए है वो एक ही बार आप कोकम और कच्छे आमका गोले का स्वाद भी बहुत अच्छा लगता है कोकम से आइसिडिटी कम होती है तो यह गोला भी बहुत ही हेल्दी और हाईजेनिक गोले हम घर पे बना सकते हैं और बहुत ही कम टाइम में एक बार आपने सीरप सारे बना लिए तो आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा ये गोले बनाने के लिए और अलग-अलग तीन प्रकार के शर्बत भी आप इसी सिरप से बना सकते हो तो देखिए हमारा कोकम और कच्छे आम का गोला भी आपे रेडी है मैंने यहाँ पे एक आइस डिश भी बनाई है तीनों कलर में इस तरीके से यह रेसिपी आप ज़रूर ट्राइ करिएगा और आपके बच्चों के साथ एंजोई करिएगा ओके बाई